Hello everyone, hi this is Simran. Class tenth का हम लोग बायोलॉजी का सेकंड चैप्टर कर रहे थे, that is control and coordination, जिसमें हम लोगों ने पेरिफेरल नर्वस सिस्टम स्टार्ट करा था और हम लोगों ने देखा था रिफ्लेक्स एक्शन और रिफ्लेक्स आर्क कैसे काम करती है, क्या होते हैं। अब हम देखेंगे how the effectors cause the action, या फिर हम कह सकते हैं मूवमेंट। इफेक्टर्स कहाँ होते हैं? मसल्स में। तो हम इनडायरेक्टली ये कहते हैं कि मसल्स में जो मूवमेंट है वो कैसे होती है। मसल्स जो होती है वो मसल सेल से बनती है और मसल सेल्स के अंदर प्रोटीन होते हैं जो चेंज कर देते हैं अपना अरेंजमेंट जब इलेक्ट्रिकल इम्पल्स आती है। ठीक है, इलेक्ट्रिकल इम्पल्स की वजह से वो जो प्रोटीन प्रेजेंट है वो अपना अरेंजमेंट चेंज कर देते हैं, जिसकी वजह से मसल सेल जो है वो अपनी शेप चेंज करता है और कॉन्ट्रैक्ट करता है। ठीक है, अगर मसल सेल जो है वो अपनी शेप चेंज कर रहा है और वो कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो मसल भी कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसकी वजह से बॉडी जो है वो पुल होती है। बॉडी के अंदर जो मसल बोन्स हैं वो पुल होती हैं और जिसकी वजह से हमारी मूवमेंट होती है। राइट, आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा क्या चीज़ है। जब इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स आपका रिफ्लेक्टर से होते हुए आपके ब्रेन में जाता है या स्पाइनल कॉर्ड से वापस इफेक्टर के थ्रू आता है तो मूवमेंट होती है हमारी बोन्स मसल्स के अंदर। वो जो मूवमेंट है वो कैसे होती है? जो इफेक्टर के अंदर हमारा इफेक्टर क्या है? मसल्स। मसल्स के अंदर क्या होता है? मसल सेल। मसल सेल्स जो है किससे मिलके बनते हैं? प्रोटीन से। ये जो प्रोटीन है अपना अरेंजमेंट चेंज कर लेता है जब इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस आती हैं फ्रॉम द स्पाइनल कॉर्ड या फिर आपका ब्रेन, राइट। वो जब आती हैं तो वो अपना अरेंजमेंट चेंज कर लेते हैं, जिसकी वजह से मसल सेल जो है वो अपनी शेप चेंज करता है और वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। जब मसल सेल अपनी शेप चेंज कर रहा है और कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, इसका मतलब मसल्स भी कॉन्ट्रैक्ट कर रही हैं, जिसकी वजह से जो बोन्स है हमारी बॉडी के अंदर वो मूवमेंट शो करती है। This how it works, right. फिर आता है, हमने देखा था पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के अंदर दो सिस्टम होते हैं, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम और वॉलेंट्री नर्वस सिस्टम। ऑटोनॉमिक का मतलब क्या है? Auto means self, nomic means governing, मतलब सेल्फ गवर्निंग नर्वस सिस्टम जो अपने आप काम करता है। इसके अंदर क्या होता है? This system controls and regulates the function of the internal organs of our body involuntarily या फिर ऑन इट्स ऑन। मतलब जो हमारी बॉडी के अंदर अपने आप काम हो रहा है, ठीक है, उसको कोई चीज़ कंट्रोल नहीं कर रहा, उसे बोलते हैं हम ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, जो किसी के फंक्शंस को वो नहीं कर रहा है, अपने आप काम कर रहा है internal organs like we are breathing, digestion of food, right, respiration, ठीक है, हार्ट बीट, ये क्या है? ये एक्शन तो हो रहा है ना, बट क्या इसको किसी चीज़ की इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत है कि भाई नहीं अब हीट आ रही है अपना हार्ट बीट बंद कर लो? नो यार, लाइफ रिस्क पे आ जाएगी, ठीक है। तो जो फंक्शंस आपकी री लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं वो इनवॉलेंट्री होते हैं, राइट, और जिससे आपकी लाइफ बहुत इजी और स्मूथ वे में चलती है, that is your involuntary actions जो आते हैं आपके ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के अंदर। Then comes is your voluntary nervous system. Voluntary nervous system के अंदर वॉलेंट्री एक्शंस आते हैं जो जिनके जिनको करने के लिए, जिन एक्शंस को करने के लिए आपको सोचना पड़े, ठीक है। Those actions which need thinking and which are performed by unknowingly are called voluntary actions, right? Supposingly जब आप बात करते हैं किसी फ्रेंड के साथ, that is your voluntary action. आप एक लेटर लिखते हैं या आप कुछ भी लिखते हैं, आप डांस करते हैं, साइकिल चलाते हैं, खेलते हैं, that is your voluntary action कि आपको उसको काम को करने के लिए एक बार सोचना पड़ता है। If you are writing, आपको सोचना पड़ेगा ना, लिखना है मुझे, right, that is your voluntary action. और इस वॉलेंट्री एक्शन को कंट्रोल करने के लिए जो सिस्टम होता है हमारा nervous system, that is your voluntary nervous system, ठीक है। और ये सब कुछ कंट्रोल जो है कौन करता है? It's your brain who control this. The brain is the mastermind, इस नर्वस सिस्टम को कंट्रोल करता है। कैसे काम होता है? सपोजिंगली आप स्कूल जा रहे हैं, बहुत आराम से जा रहे हैं, कैजुअल वे में बहुत आराम से जा रहे हैं, बट सडनली आपकी, आप अपनी वॉच की तरफ टाइम देखते हैं और आपको लगता है you are getting late, आप जल्दी चलना शुरू कर देते हैं। तो क्या होता है, कौन सी नर्व्स इन्वॉल्व होती हैं, कैसे होता है वो काम? वो होता है काम है, अब जल्दी जो चले वो किस किस नर्वस सिस्टम का काम है? वो काम है आपका वॉलेंट्री नर्वस सिस्टम का काम। कैसे? जब आपने अपनी आईज़ के थ्रू वॉच को देखा, ठीक है, तो ब्रेन की तरफ एक मैसेज गया सेंसरी नर्व्स के थ्रू जो हमारे आईज़ में थी, राइट, कि और ब्रेन ने उसको एनालाइज किया उस इंफॉर्मेशन को और डिसाइड किया कि अगर हम धीरे चलेंगे तो we may get late for the school, right. तो वो कहता है, इंस्ट्रक्शन देता है कि तेज़ चलिए, फास्ट चलिए। तो ब्रेन जो है इंस्ट्रक्शंस जो है फास्ट चलने की, वो हमारी मसल्स को भेजता है जो हमारी लेग्स में है। किसके थ्रू? मोटर नर्व्स के थ्रू। और ये इसकी वजह से इन मसल्स के थ्रू जो है हमारा जो लेग है वो जल्दी जल्दी चलना शुरू होता है और we act like move faster, right. So this is how the voluntary nervous system works. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, आपको सब कुछ क्लियर हुआ होगा। If everything got clear please press the like button. मेरे चैनल जो भी डाउट है आपको प्लीज़ उसे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछिए। And please do subscribe my channel and don't forget to press the bell icon. Thank you.